जय हिंद प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल में। तो हमने तीन दिन का महामैराथन क्लास चलाया हूँ। तो पहला दूसरा महामैराथन क्लास हो गया है, जिसमें पचास MCQ आपको कंप्यूटर के महत्वपूर्ण प्रश्न देखने को मिलेगा। तो यदि आप one day exam यानी कि one day exam का मतलब ये है कि यदि आप कंप्यूटर का कोई भी एग्ज़ाम देने जा रहे हैं या फिर आपके एग्ज़ाम में कंप्यूटर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो उस उस जो क्वेश्चन है वह नॉर्मली क्वेश्चन आते हैं। यदि इन वीडियो को देख लेते हैं तो आप उन क्वेश्चन को कर सकते हैं, या फिर ट्रिपल सी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं उसके लिए भी यह क्वेश्चन महत्वपूर्ण है। पचास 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 यानी डेढ़ सौ का क्वेश्चन महामैराथन चला रहा है। तीन वीडियो होगा पचास पचास का। तो चलिए शुरू करते हैं। तो <clears throat> तो हमने क्वेश्चन नंबर सौ, एक सौ दो तक कराया था। तो आइए आगे का क्वेश्चन देखते हैं। तो कौन सी डिवाइस प्रोग्राम और डाटा के बीच अंतर आ, समझती है? तो माइक्रो प्रोसेसर, डी ऑप्शन यहाँ पर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डीवीडी का उदाहरण क्या है? तो डीवीडी का फुल फॉर्म यानी कि डीवीडी क्या उदाहरण है? ऑप्टिकल डिस्क, सी ऑप्शन यहाँ पर सही है। कंप्यूटर की मुख्य मेमोरी को क्या कहा जाता है? प्राइमरी मेमोरी, आंतरिक मेमोरी, प्राथमिक मेमोरी। यह कंप्यूटर की मुख्य प्रमुख मेमोरी कहा जाता है इसे। आगे क्वेश्चन है, डिस्क को ट्रैकों और सेक्टरों में विभाजित करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? डिस्क को ट्रैकों और डिवाइडों में विभाजित करने की प्रक्रिया फॉर्मेटिंग कहलाती है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से क्या स्टोरेज डिवाइस का उदाहरण नहीं है? रैम। क्या है रैम या स्टोरेज डिवाइस का उदाहरण नहीं है? हम आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। फाइल सिस्टम स्थायी रूप से संग्रहण में रहता है। फाइल सिस्टम स्थायी रूप से संग्रहण में रहता है सेकेंडरी, सी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है, डीवीडी क्या है? तो डीवीडी डिजिटल वीडियो डिस्क, डीवीडी का फुल फॉर्म होता है डिजिटल वीडियो डिस्क भी होता है। बी ऑप्शन यहाँ पर सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे क्वेश्चन में हमारे दिया गया है कि सीपीयू सीपीयू के लिए सामान्य गणित परफॉर्म करता है एएलयू, सी ऑप्शन यहाँ पर सही है। मदरबोर्ड के कंपोनेंट्स के बीच इंफॉर्मेशन किसके माध्यम से ट्रेवल करता है? तो बस के माध्यम से, डी ऑप्शन यहाँ पर सही है। नेक्स्ट, कंप्यूटर का मुख्य पटल क्या कहलाता है? मदरबोर्ड, ए ऑप्शन यहाँ पर सही है। आगे क्वेश्चन, सीपीयू का पूरा नाम क्या है? सेंट्रल, सीपीयू का पूरा नाम क्या है? पर्सनल, सॉरी सीपीयू नहीं है, पीसी। पीसी का पूरा नाम है पर्सनल कंप्यूटर, बी ऑप्शन यहाँ पर सही है। नेक्स्ट है, एक्स दिया है एक्सेसरीज जिस स्थान पर सिस्टम यूनिट से जुड़ते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? जो एक्सेसरीज होते हैं जिस स्थान पर सिस्टम यूनिट से जुड़ते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? उन्हें हम पोर्ट कहते हैं। क्या कहते हैं? एक्सेसरीज जिस स्थान से जुड़ते हैं कंप्यूटर में उन्हें हम पोर्ट कहते हैं।
आगे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट, कंप्यूटर में आईबीएम का पूरा नाम क्या है? इंटरनेशनल बिजनेस मशीन होता है। आई बी एम का फुल फॉर्म होता है international business machine. A option यहाँ पर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है हमारा, विशेष प्रकार के संगीत उपकरणों को साउंड कार्डों से कौन सा पोर्ट जोड़ता है? M I D I, D option यहाँ पर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, संपूर्ण कंप्यूटर प्रणाली के लिए संप्रेषण नियंत्रण करता है। संपूर्ण कंप्यूटर प्रणाली के लिए संप्रेषण नियंत्रण करता है किसका? मदरबोर्ड का। ए ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही है। आगे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, डिस्क को पढ़ने के लिए प्रयोग में आने वाला हार्डवेयर कौन सा है? डिस्क ड्राइव है। सी ऑप्शन सही है यहाँ पर। और नेक्स्ट है, इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट्स वाले थिन प्लेट या बोर्ड को हम क्या कहते हैं? सर्किट बोर्ड्स कहते हैं। डी ऑप्शन यहाँ पर सही है। दिया गया है एक्सपेंशन कार्ड जिसमें इंसर्ट किए जाते हैं उन्हें हम स्लॉट कहते हैं। एक्सपेंशन कार्ड जिसमें इंसर्ट किए जाते हैं उसमें हम स्लॉट कहते हैं। आगे क्वेश्चन क्या दिया है, कंप्यूटर की घड़ी की स्पीड की गणना किसमें की जाती है? बिट्स में की जाती है। ए ऑप्शन यहाँ पर सही है। एक बाइट्स बराबर कितने बिट्स होते हैं? एक बिट्स बराबर कितने बाइट्स होते हैं? आठ होते हैं शायद। तो सिस्टम बस है, यानी जो मदरबोर्ड क्या करता है, मदरबोर्ड में क्या करता है, जो मदरबोर्ड पर सीपीयू को दूसरे पुर्जे से जोड़ता है, सिस्टम बस करता है। किसका उपयोग करते हुए पहला कंप्यूटर प्रोग्राम किए गए थे? मशीन लैंग्वेज का उपयोग करते हुए पहला कंप्यूटर प्रोग्राम किए गए थे। किसने बेसिक कंप्यूटर भाषा का विकास किया था? जॉन जी कैमी ने बेसिक भाषा कंप्यूटर का विकास किया था। बेसिक भाषा कंप्यूटर भाषा का विकास किया था। डी ऑप्शन यहाँ पर सही है। नेक्स्ट है, बेसिक कंप्यूटर भाषा का विकास कब हुआ था? उन्नीस सौ चौंसठ में। किसने किया था? जॉन जी कैमी ने किया था। सी ऑप्शन यहाँ पर सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसी तरह से किसी प्रोग्राम का चित्र के रूप में प्रदर्शन क्या कहलाता है? किसी प्रोग्राम का चित्र के रूप में प्रदर्शन फ्लो चार्ट कहलाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है फ्लो चार्ट में, ओ लेवल के आपको तीसरे बुक में देखने को मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी वैज्ञानिक कंप्यूटर भाषा है? फॉरट्रेन, यह वैज्ञानिक कंप्यूटर भाषा है। कंप्यूटर भाषा कोबोल किसके लिए उपयोगी है? कंप्यूटर भाषा कोबोल व्यावसायिक कार्य के लिए उपयोगी है। बी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस कंप्यूटर भाषा का उपयोग वाणिज्यिक कार्यों में किया जाता है? कोबोल का, कोबोल भाषा का उपयोग वाणिज्यिक कार्यों में किया जाता है। बी ऑप्शन यहाँ पर सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में है, अंग्रेजी भाषा के सामान्य उच्च स्तरीय कंप्यूटर भाषा है कोबोल। बी ऑप्शन यहाँ पर सही है। आगे क्वेश्चन दिया गया है, कंप्यूटर भाषा जावा के आविष्कारक कौन है? सन माइक्रोसॉफ्ट है। कौन है? सन माइक्रोसॉफ्ट। सारे कंप्यूटर में लागू होती है मशीन भाषा। सी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है, इंटरनेट पर प्रयुक्त कंप्यूटर लैंग्वेज है जावा। ए ऑप्शन यहाँ पर सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट है, यूनिक्स नामक ऑपरेटिंग प्रणाली क्या दिया है? यूनिक्स नामक ऑपरेटिंग प्रणाली विशेष रूप से किस हेतु प्रयोग में लाई जाती है? वेब वेब सर्वर्स के रूप में लाई जाती है, यानी वेब सर्वर के लिए प्रयोग में लाई जाती है। किस प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को ट्रांसलेटर की ज़रूरत नहीं होती है? मशीन लैंग्वेज को ट्रांसलेटर की ज़रूरत नहीं होती है। ए ऑप्शन यहाँ पर सही है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा मशीन इंडिपेंडेंट प्रोग्राम है? High level language, B option यहाँ पर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, गलती एक एल्गोरिदम, गलती एक एल्गोरिदम है जिसमें गलत परिणाम निकलते हैं, इसे हम क्या कहते हैं? लॉजिकल एरर कहते हैं। ए ऑप्शन यहाँ पर सही है। नेक्स्ट है, मशीन लैंग्वेज क्या प्रयोग करती है? न्यूमेरिक कोड प्रदर्शित करती है। बी ऑप्शन यहाँ पर सही है। Next question, computer data storage और गणनाएँ करने के लिए निम्न नंबर सिस्टम का प्रयोग करते हैं। बाइनरी, सी ऑप्शन यहाँ पर सही है। निम्नलिखित में से स्टोरेज का सबसे बड़ा यूनिट्स कौन है? टीबी है, यानी टेराबाइट। टेराबाइट जो है वह स्टोरेज का सबसे बड़ा यूनिट है। बी ऑप्शन यहाँ पर सही है। बिट किसका लघु रूप है? बाइनरी डिजिट का लघु रूप है। सी ऑप्शन यहाँ पर सही है। एक बाइट्स में कितने विकल्प होते हैं? आठ। अभी हमने बताया है, अभी आपको जस्ट बताया, एक बाइट्स में कितने विकल्प होते हैं? आठ विकल्प होते हैं, यानी आठ बाइट्स होते हैं। कंप्यूटर मेमोरी की सबसे छोटी इकाई क्या कहलाती है? बिट। बिट कंप्यूटर मेमोरी की सबसे छोटी इकाई बिट कहलाती है। कितना बाइट्स मिलकर एक किलोबाइट बनता है? कितना बाइट्स मिलकर एक किलोबाइट बनता है? एक हज़ार चौबीस बाइट मिलकर एक किलोबाइट बनता है। बी ऑप्शन यहाँ पर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाइनरी नंबर प्रणाली में कितने अंक होते हैं? बाइनरी नंबर प्रणाली में कितने अंक होते हैं? दो होते हैं। बाइनरी नंबर प्रणाली में दो अंक होते हैं। कौन कौन से होते हैं? जीरो और वन। हम कंप्यूटर में जितने भी कार्य करते हैं या कोई भी चीज़ें सेव करते हैं वह हमेशा जीरो और वन के रूप में सेव होता है। अक्षरों या चिन्हों को बाइटों में स्टोर करने की विधि क्या कहलाती है? अक्षरों या चिन्हों को बाइटों के रूप में जो आ, सेव होती है उसे हम क्या कहलाते हैं? कोडिंग सिस्टम कहलाती है। कंप्यूटर में किसी शब्द की लंबाई किसमें मापते हैं? बिट्स में मापते हैं। बी ऑप्शन यहाँ पर सही है। लॉजिकल गेट क्या है? लॉजिकल गेट क्या है? एक प्रकार का सर्किट होता है, उसे हम लॉजिकल गेट कहते हैं। कंप्यूटर पर इंफॉर्मेशन किस रूप में स्टोर किया जाता है? जो कंप्यूटर पर इंफॉर्मेशन है वह डिजिटल डाटा के रूप में स्टोरेज किया जाता है। ए ऑप्शन यहाँ पर सही है। आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर हमारा लास्ट वाला लास्ट क्वेश्चन क्या दिया गया है? यहाँ पर हमारा लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि एक कौन सा प्रोग्राम है जो किसी, यानी कि ये कौन सा प्रोग्राम है जिसे कंप्यूटर का उपयोग करना आसान हो जाता है? यूटिलिटी, you यूटिलिट यूटिलिट सॉफ्टवेयर है जिसमें यानी कंप्यूटर को चलाना या उपयोग करना आसान हो जाता है। डी ऑप्शन यहाँ पर सही है। तो आपका जो तीन दिन का महामैराथन क्लास था वो समाप्त हो गया है डेढ़ सौ क्वेश्चन का। तो अब नेक्स्ट वीडियो में आपको कंप्यूटर के कुछ टिप्स और ट्रिक्स बताएंगे शॉर्ट वीडियो में, ठीक है, शॉर्ट वीडियो के माध्यम से। धन्यवाद। चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।